हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Study With Ram में। तो आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं महादेवी वर्मा का जीवन परिचय। ये भी छायावाद युग की बहुत ही महत्वपूर्ण लेखिका हैं महादेवी वर्मा, और बचपन से ही आप इनका नाम सुनते आए होंगे महादेवी वर्मा का। तो यहाँ पे इनका फ़ोटो है, देख लीजिए, क्योंकि मेरा मानना है कि चित्र से ज़्यादा कुछ याद होता है। तो चलिए शुरू करते हैं इनका जीवन परिचय महादेवी वर्मा का। तो आधुनिक मीरा के नाम से प्रसिद्ध महादेवी वर्मा का जन्म सन 1907 ईस्वी में होली के दिन फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनके पिता श्री गोविंद सहाय इंदौर के एक कॉलेज में अध्यापक थे और माता सरल हृदया धर्मपरायण महिला थी। महादेवी बड़ी कुशाग्र बुद्धि बालिका थी और बचपन से ही माँ से रामायण महाभारत की कथाएँ सुनने सुनते रहने के कारण इनके मन में साहित्य के प्रति आकर्षण उत्पन्न हो गया था। फलतः मौलिक काव्य रचना इन्होंने बहुत छोटी आयु से आरंभ कर दी थी। इन्होंने प्रयाग विश्वविद्यालय के प्रयाग विश्वविद्यालय से संस्कृत में एमए किया। नौ वर्ष की छोटी उम्र में ही इनका विवाह हो गया था, किंतु इन्हीं दिनों इनकी माता का स्वर्गवास हो गया। इनके पति डॉक्टर थे, परंतु दाम्पत्य जीवन में इनकी रुचि नहीं थी। ठीक है, इनके जीवन पर महात्मा गांधी का महात्मा गांधी का और कला साहित्य साधना पर कविंद्र कविंद्र रविंद्र का प्रभाव पड़ा। इन्होंने नारी स्वतंत्रता के लिए संघर्ष किया, परंतु अपने अधिकारों की रक्षा के लिए नारियों का शिक्षित होना आवश्यक बताया। कुछ वर्षों तक महादेवी जी उत्तर प्रदेश विधान परिषद की मनोनीत सदस्य रहीं। दर्शन, संगीत तथा चित्रकला में इनकी विशेष रुचि थी। भारत सरकार ने इन्हें पद्म भूषण से अलंकृत किया। ये प्रयाग महिला विद्यापीठ की उपकुलपति भी रहीं। ठीक है, इनका देहावसान उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में प्रयागराज में हुआ। तो महादेवी वर्मा का जो मृत्यु हुआ था उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में प्रयागराज में हुआ था। ठीक है, और जन्म हुआ था 1907 ईस्वी में। तो 80 साल ये जिंदा रही, लेकिन बहुत ही महान कवि हैं, महान लेखिका हैं। ठीक है, तो यहीं पे इनका जीवन परिचय समाप्त होता है। ठीक है, और इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं देख लेते हैं, छूट जा रहा था। बहुत ही प्रमुख रचनाएं हैं इनकी। यामा, दीपशिखा, नीरजा, निहार, रश्मि, सांध्यगीत। ये बहुत ही कम रचना है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। यामा, दीपशिखा, नीरजा, निहार, रश्मि, सांध्यगीत। ठीक है, तो ये सब इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। तो यहीं पे वीडियो समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।